हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech with IQ में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आप सभी लोगों ने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा, यदि आप भी एक e-Shram Card धारक हैं, आपने भी अपना e-Shram Card बनवा लिया है, लेकिन आपको पता नहीं है कि आपके e-Shram Card का पैसा अभी तक आपके बैंक खाते में पहुंचा है या नहीं, तो उसका स्टेटस आप किस प्रकार चेक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको लाइव प्रोसेस चेक करके दिखाने वाले हैं, तो हमारे साथ वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहना। तो चलिए बिना किसी देर के आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे इसी प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहती है। तो दोस्तों, सबसे पहले यदि आपने अपना e-Shram Card नहीं बनवाया है तो आपको हमारी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इस पोर्टल का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आप आसानी से अपना e-Shram Card बनवा सकते हैं। तो आपको आपका e-Shram Card जरूर से बनवा लेना है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आपको आपका ई श्रम का पैसा मिला है या नहीं, उसका स्टेटस आपको किस प्रकार चेक करना है। सबसे पहले हमारी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इस वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप डायरेक्ट चेकआउट कर सकते हैं, या आप अपने ब्राउजर में सर्च करेंगे U P S S B dot in. जैसे आप इतना लिखकर सर्च करते हैं तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे पहुंच जाते हैं। तो वेबसाइट में पहुंच जाने के बाद में आपको सिंपली उस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली एक बार नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है एंड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, भरण पोषण भत्ता योजना। आपको सिंपली एक बार इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं एक न्यू पेज आप सभी के सामने ओपन होके आ जाएगा। अभी आपको आपके e-Shram Card बनवाते टाइम आपने जो भी नंबर लिंक किया होगा वो नंबर यहाँ पे टाइप कर लेना है एंड सर्च वाले ऑप्शन पे एक बार आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप यहाँ पे नंबर टाइप करते हैं एंड सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके e-Shram Card का पैसा अभी तक आपके बैंक खाते में पहुंचा है या नहीं, उसका स्टेटस यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। जैसे आप देख पाएंगे यहाँ पे सारी डिटेल आ चुकी है एंड आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे अमाउंट हज़ार रुपये यहाँ पे सक्सेसफुली हमारे बैंक अकाउंट में पहुंच चुका है। इसके अलावा दोस्तों, यदि आपका पैसा अभी तक आपके बैंक अकाउंट में नहीं पहुंचा है तो उसका स्टेटस भी हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। हम यहाँ पे नंबर टाइप करके सर्च वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे अमाउंट तो यहाँ पे हज़ार रुपया दिखा रहा है, लेकिन आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे अमाउंट फेल्ड दिखा रहा है एंड रीजन भी आपको साथ में देखने को मिल जाता है। जो आधार नंबर है वो डिसीड हो चुका है, यानी एन पी सी आई मैपर जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं हुआ है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट में चले जाना है एंड अपने आधार कार्ड को अपने बैंक के साथ में लिंक करा लेना है। इसी के बाद में आपके e-Shram Card का पैसा आपके बैंक खाते में पहुंच पाएगा। तो दोस्तों, I hope आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।